Hello students, I am Shivam Sahu. आज जो हम बात करने वाले हैं, X-Size 2.1 में question number 2 and question number 3 की बात करने वाले हैं. Okay, question number 2 लिखा है, write the coefficient of x square in each of the following. आपको x square का coefficient लिखना है. अब यहां पर coefficient क्या होता है x square का, वो अपन यहां पर समझते हैं. x square का coefficient तो यहां पर ज्यां समझेगा. देखा है x square के साथ में कुछ नहीं है, मतलब क्या है 1, तो यहाँ पर जो coefficient रहेगा x square का, वो क्या होगा, 1 होगा, ओके, तो इसका answer किता आएगा 1, coefficient of x square is 1, फिर मैंने यहाँ पर देखा, second वाले solution में, यहाँ पर मैं देखूंगा, x square coefficient का है, कुछ भी नहीं है, मतलब क्या है, 1 है, तो 1 मतलब यहाँ पर तो minus आगया, इसलिए यहाँ पर x square का, कोफिजिंट क्या होगा, minus 1, the coefficient of x square is minus 1, then अपने बढ़ते हैं अपने next third part के ओर, यहाँ पर मैंने देखा, x square को कोफिजिंट क्या है, by by 2, तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने देखा, the coefficient of x square is by by 2, बढ़ते ह आपका लिखा हुआ है, यहाँ पर, root 2 x minus 1, और मैंको x square को कोफिजिंट बताना है, अब मैंने इस question में देखा, x square तो ही नहीं, तो यहाँ पर x square को कोफिजिंट कितना होगा, 0, कितना होगा, 0, okay, so here our question number second is completed, बढ़ते हैं अपने next question के और question number third, question number third देखेगा, क्या लिखा each of a binomial of degree 35 and a monomial of degree 100, आपको बुला गया है कि आपको एक example देना binomial का जिसके degree कितनी होना चाहिए 35 और आपको monomial का example देना जिसके degree कितनी होना चाहिए 100, तो यहाँ पर जहां जो समझिएगा, जब मैं इसे solve करूँगा, तो मैंने देखा, binomial का सबसे बढ़े example दूँगा, binomial म 35 प्लस X, तो मैंने देखा, यहाँ पर 35 डिगरी बे आ गई और दो टम्स बे आ गई, तो इसलिए यह example का होगा, binomial का, ओके, and a monomial, आपको monomial का भी example देना है, जिसके degree कितनी होना चाहिए, 100, अब degree 100 होना चाहिए, तो कुछ ही बोल सकते है, example जैसे यह example देता, वेसे यहाँ आपके भी एक और example देते है, माल लिजिए, monomial मतलब 1 तम, तो माल लिजिए y, यहाँ पर बोल जिए y की power 100, तो मैंने देखा, यहाँ पर कितने तम आ रही है, only y आ रही है, मतलब a की तम आ रही है, तो यह का का example हो गया, monomial का, और मैं को जिसके degree कितनी बतानी थी 100, तो यहा का example हो जाएगा, monomial का, okay, so here our question number second and question number third of exercise 2.1 is completed, if any doubt, then comment in a comment box, okay, thank you.